गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, pragya विद्यालय की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। आज हम यहाँ पे कक्षा बारहवीं के भूगोल विषय से लेक्चर तीन करने जा रहे हैं। लास्ट क्लास में जो हमने करा था वो मानव भूगोल का विषय क्षेत्र और इसके जो उपगमन थे अलग अलग समय पर जो मानव भूगोल का विकास हुआ था उसके बारे में पढ़ा था। आज हम जो टॉपिक करने जा रहे हैं वो इसका लास्ट टॉपिक है इस लेसन का, मानव भूगोल एक गत्यात्मक विषय के रूप में कैसे कहा जाता है। इसका जो प्रश्न आता है वो आपको ऐसे बनता है कि मानव भूगोल एक गत्यात्मक विषय है, स्पष्ट कीजिए, इसका विस्तारपूर्वक वर्णन कीजिए। तो देखिए कैसे है। पहले तो आप गत्यात्मक को समझ लीजिए कि गत्यात्मक क्या है, जो हमेशा गतिशील रहे, डायनेमिक यानी कि जो हमेशा गति करता है, जिसमें बदलाव आते रहे। मानव भूगोलिक गत्यात्मक विषय जिस पर तकनीक के विकास के साथ मनुष्य के और पर्यावरण का संबंध बदलता जा रहा है, उसी प्रकार मानव भूगोल की विषय वस्तु में भी समय के साथ वृद्धि और विस्तार होता जा रहा है। यानी कि क्या कह रहा है ये, जिस प्रकार मानव की टेक्नोलॉजी है, वो तकनीक है, वो बदल रही है, उसका विकास, और उसी प्रकार मनुष्य और पर्यावरण के जो संबंध है उसमें भी काफी ज्यादा बदलाव लगातार आते जा रहे हैं। और उसी बदलाव के कारण क्या बदलेगा, फिर उसकी विषय वस्तु, सब्जेक्ट मैटर तो अपने आप ही चेंज होगा, और उस विषय में कुछ बदलाव आ रहा है तो उसका सब्जेक्ट मैटर भी बदल जाता है, विषय वस्तु भी उसकी बदल जाती है। उदाहरणतः बीसवीं सदी के आरंभ में मानव भूगोल में सांस्कृतिक एवं आर्थिक पक्षों पर विशेष ध्यान दिया गया था, किंतु बाद में नई समस्या और चुनौतियों के आने पर उन्हें भी विषय वस्तु का अंग बना लिया गया। यानी कि जब बीसवीं सदी में इसकी शुरुआत हुई थी इसकी विषय के रूप में, तो क्या पढ़ते थे इसमें हम मानव के सांस्कृतिक और आर्थिक पक्षों पर ज्यादा जोर दिया गया, लेकिन इन पक्षों की वजह से या फिर मानव के विकास के कारण जो भी समस्याएं और चुनौतियां नहीं पैदा हुई उनको भी किसका अंग बना दिया गया, उनको भी मानव भूगोल की विषय वस्तु का एक हिस्सा बना दिया गया था। वर्तमान में मानव भूगोल में अध्ययन क्षेत्र में निम्न नए प्रकरणों, अब उन, उन्हीं टॉपिक्स की मैं बात कर रही हूँ जो नए विषय इसके या नए टॉपिक इसके अंदर जोड़े गए, वो क्या क्या थे, जैसे राजनीतिक आयाम, लिंग असमानता, जो सेक्स इनइक्वलिटी है, जैसे मेल फीमेल की जो का जो अंतर है उसके बारे में, नगरीकरण, जननीति, जननीति मीन्स मानव के विकास के लिए जो पॉलिसीज बनाई जाती है वो, स्वास्थ्य और सामाजिक सुविधाएं, ये सारे वो विषय हैं जो नए इसके अंदर जोड़ दिए गए हैं। अब आपका जो ये अध्याय ये कंप्लीट हो गया। अब आगे जो हम करेंगे वो करेंगे एनसीईआरटी के प्रश्न उत्तर पहले हम करेंगे, उसके बाद अन्य जो इसके प्रश्न बनते हैं वो करेंगे। तो सबसे पहला जो आपका एनसीईआरटी का प्रश्न है वो है मानव भूगोल को परिभाषित करें। ये ये मैं आपको फर्स्ट लेक्चर में, जैसे हमने जो लेक्चर दिया था उसमें ये मैंने आपको बता दिया था कि मानव भूगोल की परिभाषा क्या है, इसका अर्थ क्या है। तो दो परिभाषाएं हमने करी थी, फ्रेडरिक रेटजेल की और कुमारी सैंपल की, तो वही आप यहाँ पे याद कर सकते हैं। नेक्स्ट जो प्रश्न है वो मानव भूगोल के कुछ उप क्षेत्र, लास्ट जो क्लास में हमने करा था, लास्ट लेक्चर में जो हमने करा था वो मानव भूगोल के क्षेत्र और उप क्षेत्र के ऊपर लेक्चर दिया था, तो उसमें आपने इसके छह क्षेत्र और इसके चौदह जो क्षेत्र वो हाँ करे थे, तो आप उनमें से कोई भी नाम यहाँ पर याद कर सकते हैं, लिख सकते हैं। मानव भूगोल किस प्रकार अन्य सामाजिक विज्ञानों से संबंधित है, अब उन्हीं से रिलेटेड एक प्रश्न और बनता है। अब उसका जो जो विषय वस्तु का जो टेबल हमने तैयार की थी उसमें हमने कुछ सामाजिक विज्ञान के बारे में भी पढ़ा था, तो वही आपको यहाँ पर याद करने की कौन कौन से वो सामाजिक विज्ञान, उनका संबंध किस प्रकार से है। नेक्स्ट जो आपका प्रश्न बनता है वो है मानव के प्राकृतिकरण की व्याख्या कीजिए। जैसे मैंने आपको जब लेसन पढ़ाया तब भी आपको बताया था कि इसमें जो विचारधाराएं हैं और जो कुछ कॉन्सेप्ट है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, जिनमें से प्रश्न बहुत बार इसके बोर्ड एग्जाम में रिपीट होते हैं एनसीईआरटी की बुक से।
तो ये है मानव के प्राकृतिकरण की व्याख्या कीजिए, और एक इसी में हमने करा था प्रकृति के मानवीकरण की व्याख्या कीजिए, तो दोनों हम कर चुके हैं। और लास्ट जो प्रश्न बनता है आपका है मानव भूगोल के विषय क्षेत्र पर एक टिप्पणी लिखिए। लास्ट लेक्चर में जो हमने करा था इसका विषय क्षेत्र आप टेबल जैसे हमने बनाई थी वैसे भी इसको अच्छे से याद कर सकते हैं। नेक्स्ट जो प्रश्न हम करने जा रहे हैं वो है शॉर्ट क्वेश्चन इसके जो एनसीईआरटी के हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कथन भूगोल का वर्णन नहीं करता है? अब इसने नहीं पूछा है, थोड़ा ध्यान दें आप यहाँ पे। इसने जो बात की है वो है कि कौन सा कथन भूगोल का वर्णन नहीं करता, तो एक ऐसा कथन यहाँ पर दिया गया जो इसका वर्णन नहीं करता, बाकी सभी इसके वर्णन इसका भूगोल का वर्णन करते हैं। समकलनात्मक अनुशासन जो फर्स्ट लेक्चर हम दिया उसी में मैंने आपको बताया था कि भूगोल क्या है कि समकलनात्मक, आनुभाविक और व्यवहारवादी विषय है, तो ये क्या है इसका सही है, इसका आंसर ये नहीं है। नेक्स्ट जो है वो मानव और पर्यावरण के बीच अंतर संबंधों का अध्ययन। तो ये बात तो हमने बार बार देखी है कि मानव भूगोल और भूगोल में हम क्या पढ़ते हैं, मानव और पर्यावरण के बीच संबंधों को पढ़ते हैं, तो ये भी नहीं हो सकता। द्वैधता पर आश्रित है, यानी कि डुअलिज्म पर आश्रित है ये, इसमें एक चीज को लेकर हम नहीं चलते, कई फैक्टर को एक साथ लेकर चलते, तो ये भी इसका नहीं हो सकता आंसर। और जो लास्ट ऑप्शन है वो प्रौद्योगिकी के विकास के फलस्वरूप आधुनिक समय में प्रासंगिक नहीं। अब यहाँ पर जो नहीं आ गया ना, ये इसको गलत कर रहा है, क्योंकि हमने जो करा था लास्ट लेक्चर में उसमें मैंने आपको बताया था उपगमन जब हम कर रहे थे उसमें आया था उन्नीस सौ जो नब्बे का दशक, उसमें किस प्रकार विकास होता मानव भूगोल का, प्रौद्योगिकी के विकास के फलस्वरूप आधुनिक समय में प्रासंगिक था ये ना कि नहीं। तो इसका आंसर जो रहेगा वो कौन सा रहेगा, ऑप्शन डी इसका आंसर रहेगा। नेक्स्ट जो प्रश्न है वो आपका है निम्न में से कौन भौगोलिक सूचना का स्रोत नहीं है। तो भौगोलिक सूचना क्या होती है, ज्योग्राफिकल इन्फॉर्मेशन, यानी कि जिससे हमें विश्व के बारे में, पृथ्वी के बारे में जानकारी मिले। तो सबसे पहला यात्रियों का विवरण, तो ये तो है ही जरूरी, यात्रियों ने तो सबसे पहले तो खोज शुरू की थी, अन्वेषण किया था, तो उससे तो हमें इन्फॉर्मेशन मिली है भौगोलिक सूचना की। नेक्स्ट है प्राचीन मानचित्र, तो मानचित्र का डायरेक्ट संबंध जैसे आपको पता है भूगोल से होता है। और थर्ड है चंद्रमा से चट्टानी पदार्थों के नमूने, इससे भी हमें पता लगा पृथ्वी के बारे में। लास्ट ऑप्शन जो है यहाँ पे प्राचीन महाकाव्य, तो इसका जो आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, प्राचीन महाकाव्य इसका रहेगा। निम्नलिखित में से कौन सा मानव भूगोल का उपगमन नहीं है? अब यहाँ पे इसने पूछा नहीं। क्षेत्रीय विभिन्नता हमने करा था, स्थानिक संगठन हम कर चुके हैं, अन्वेषण और वर्णन हम कर चुके हैं, लेकिन मात्रात्मक क्रांति का इसका उपगमन नहीं है। तो इसका आंसर क्या रहेगा, इसका जो बी पार्ट है वो इसका आंसर रहेगा। निम्न में से कौन सा एक लोग और पर्यावरण के बीच अन्योन्य क्रिया का सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारक है? इसने पूछा कि कौन सा ऐसा कारक है जिससे सबसे ज्यादा हम पर्यावरण के साथ जुड़ सकते हैं? मानव बुद्धिमत्ता, लोगों का अनुभव, प्रौद्योगिकी और मानवीय भाईचारा। तो इसका आंसर रहेगा प्रौद्योगिकी। हाँ, मानव बुद्धिमत्ता भी हो सकती है, लोगों का अनुभव से भी हम अपने भूगोल, अपने पृथ्वी से जुड़ते हैं, लेकिन सबसे ज्यादा क्या चाहिए हमारे पास, प्रौद्योगिकी चाहिए, टेक्नोलॉजी चाहिए। अब जो कुछ प्रश्न मैं आपको बता रही हूँ वो अन्य प्रश्न हम मैंने छांट के यहाँ पे लिखे हैं बुक से।
ये एनसीईआरटी के प्रश्न है, लेकिन ये आपके महत्वपूर्ण प्रश्न है। मनुष्य प्रकृति का दास है, यह कथन भूगोल की किस विचारधारा से संबंधित है? विचारधारा याद कीजिए, हमने कितनी विचारधारा की थी? तीन विचारधारा मैंने आपको बताई थी, पर्यावरणीय निश्चयवाद या फिर निश्चयवाद, नवनिश्चयवाद और संभववाद। तो इसने किसको शक्तिशाली बताया? यहाँ पे प्रकृति को, मनुष्य प्रकृति का दास है। तो कौन सी विचारधारा में बताई थी ये बात मैंने? पर्यावरणीय निश्चयवाद में बताई थी। नेक्स्ट है, निश्चयवाद के प्रबल समर्थक कौन थे? तो वो थे फ्रेडरिक रेटजेल, और कहाँ के भूगोलवेत्ता थे ये? जर्मन के ये भूगोलवेत्ता थे। नेक्स्ट है, संभववाद के समर्थक कौन थे, प्रबल समर्थक? तो वो थे विडाल डी ला ब्लास, और ये कहाँ के थे? फ्रांसीसी भूगोलवेत्ता ये थे। और थर्ड जो हमारी विचारधारा थी वो थी नवनियतिवाद या फिर नवनिश्चयवाद। तो इसके समर्थक जैसे आपको याद ही होगा ग्रिफिथ टेलर के बारे में जिक्र किया था, तो ये कहाँ के भूगोलवेत्ता थे? ये ऑस्ट्रेलिया के एक भूगोलवेत्ता थे। अब कुछ पुस्तकें जो आपकी इस लेसन में आती हैं वो हैं, वो मैं आपको बता देती हूँ, उनके राइटर मैं आपको बता देती हूँ। एंथ्रोपोजियोग्राफी पुस्तक है ये, फ्रेडरिक रेटजेल जिसका बार बार जिक्र हम कर रहे हैं, ये जर्मन भूगोलवेत्ता, इन्होंने इस पुस्तक को लिखा था जिसमें भूगोल के बारे में, मानव भूगोल के बारे में बहुत विस्तार पूर्वक बताया गया है, एंथ्रोपोजियोग्राफी। नेक्स्ट जो पुस्तक है वो है कोस्मोस, और ये लिखी थी वोन हम्बोल्ट ने, ये एक अमेरिकी भूगोलवेत्ता थे। और एक और अमेरिकी भूगोलवेत्ता जिनका भी काफी योगदान है भूगोल में, कार्ल रिटर हैं, और उनकी जो पुस्तक है वो है अर्डकुंडे। और लास्ट जो पुस्तक हम करने जा रहे हैं ओरिजिन ऑफ स्पीसीज, यानी कि जो अलग प्रकार के, अलग अलग प्रकार की पेड़ पौधों की जाति है वो किस प्रकार से किस क्षेत्र में उगती हैं उसके बारे में इस पुस्तक में बताया गया। और ये पुस्तक लिखी थी डार्विन महोदय ने, और जब एक ब्रिटिश भूगोलवेत्ता थे, इनका जन्म इंग्लैंड में हुआ था। नेक्स्ट जो प्रश्न आपका है, अब जो लास्ट लेक्चर मैंने दिया था उसमें मैंने आपको मानव भूगोल के जो अलग अलग टाइम पीरियड थे, गलियारे थे, अलग अलग समय पर जो मानव भूगोल का विकास हुआ था उसमें तीन विचारधाराएं और हमारी आई थी। एक विचारधारा थी कल्याणपरक या फिर मानवतावादी विचारधारा, दूसरी जो थी वो आमूलवादी या फिर इसको मूलवादी विचारधारा भी कहा जाता है, रेडिकल विचारधारा, और तीसरी जो विचारधारा थी वो थी व्यवहारवादी। तो उन्हीं के बारे में एक बार देख लीजिए अब क्या क्या है वो। सबसे पहले जो कल्याण पर क्या मानवतावादी विचारधारा वो क्या है, मानव भूगोल की इस विचारधारा का संबंध मुख्यतः लोगों के सामाजिक कल्याण से है और इसमें आवास, स्वास्थ्य और शिक्षा जैसे पक्ष सम्मिलित है। यानी कि किसके ऊपर ज्यादा फोकस कर रहा है ये नाम से जैसे आपको दिख रहा है कि मानवतावादी, मानव के विकास की ओर ज्यादा ध्यान दे रहा है, मानव के आवास की ओर, स्वास्थ्य की ओर, उसकी शिक्षा की ओर। और इस विचारधारा के समर्थक कौन थे? डीएम स्मिथ और डेविड हार्वे। आप दोनों नाम याद कर लीजिए, डीएम स्मिथ और डेविड हार्वे। आपको एक छोटा प्रश्न भी यहाँ से आता है पेपर में। नेक्स्ट जो विचारधारा वो है आमूलवादी, यानी कि रेडिकल विचार, रेडिकल थॉट जो है वो है। इस विचारधारा में निर्धनता के कारण और असमानता की व्याख्या के लिए मार्क्स के सिद्धांत का उपयोग किया गया। यानी कि किसके ऊपर फोकस था? जो असमानता जो फैल चुकी है पूरी पृथ्वी पर विश्व में, उसकी ओर ध्यान दिया गया था और पूंजीवादी विचारधारा का इसमें विरोध किया गया था। और थर्ड जो विचारधारा थी वो थी व्यवहारवादी विचारधारा। इस विचारधारा में अनुभवों के साथ साथ मानव जातीयता, प्रजाति, धर्म आदि पर भी आधारित सामाजिक वर्गों पर जोर दिया गया था। यानी कि अनुभवों के साथ साथ मानव की जाति, प्रजाति, इन इन पर भी ध्यान दिया गया था। अगला इस जो व्यवहारवाद जो विचारधारा, इसके जो प्रतिपादक थे वो कौन थे? गेस्टाल्ट संप्रदाय के भूगोलवेत्ता थे। कौन से संप्रदाय के? गेस्टाल्ट संप्रदाय के। नेक्स्ट जो आपका प्रश्न है वो निम्न में से कौन सा मानव भूगोल का उपक्षेत्र नहीं है, यानी कि इसने नहीं है पूछा आपसे उपक्षेत्र। तो देखो यहाँ पे कौन कौन से लिखे मैंने, व्यवहारवादी भूगोल, राजनीतिक भूगोल, सामाजिक भूगोल और भौतिक भूगोल। आपको देखने में तो इनके नाम इकट्ठे लेते हैं, राजनीतिक, सामाजिक, भौतिक, व्यवहारवादी, लेकिन ध्यान से देखें कि उपक्षेत्र कौन सा नहीं है। व्यवहारवादी हमने करा था, जैसे सामाजिक भूगोल की शाखा थी, राजनीतिक भूगोल भी हम कर चुके हैं, सामाजिक भूगोल भी हम कर चुके हैं, लेकिन जो भौतिक भूगोल है वो क्या है? वो एक उपक्षेत्र नहीं बल्कि एक भूगोल की शाखा है। जैसे दो शाखाएं हमने करी थी, भौतिक भूगोल और मानव भूगोल। तो इसका आंसर जो रहेगा वो ये रहेगा। नेक्स्ट जो प्रश्न बनता है वो है एक क्रमबद्ध भूगोल और प्रादेशिक भूगोल। जैसे कि जब हम भूगोल में अध्ययन करते हैं तो वो दो तरीकों से करते हैं, क्रमबद्ध रूप में और प्रादेशिक रूप में, प्रदेशों के रूप में। तो उसी के नाम पर ये बना दिए गए क्रमबद्ध भूगोल और प्रादेशिक भूगोल। और क्रमबद्ध भूगोल देखिए क्या है, सिस्टमेटिक ज्योग्राफी, भूगोल की वह शाखा जिसके अंतर्गत भौगोलिक तत्वों की क्षेत्रीय विषमताओं का क्रमबद्ध अध्ययन किया जाता है, यानी कि एक क्रम में हम अध्ययन करते हैं चीजों को। जैसे कि पहले मृदा का स्ट्रक्चर देखते हैं, फिर संरचना देखते हैं उसकी, सॉरी उसकी स्ट्रक्चर या संरचना देखते हैं, फिर उसमें देखते हैं कि उसमें कौन कौन से पोषक तत्व हैं। तो ये क्या है, एक क्रमबद्ध अध्ययन है। और दूसरा जो प्रादेशिक भूगोल, उसमें क्या करते हैं, भूपृष्ठ पर विभिन्न प्राकृतिक प्रदेशों जैसे मानसून प्रदेश, टुंड्रा प्रदेश आदि का अध्ययन करते हैं। इसमें अलग अलग क्षेत्र को हम अलग अलग निकाल लेते हैं। फिर उसका जैसे कि मैं कहूँ कि हम पर, पर्वतीय क्षेत्रों का अलग अध्ययन करें, मैदानी क्षेत्रों का अलग अध्ययन करें, तो इसको क्या कहते हैं, इसको प्रादेशिक भूगोल कहा जाता है। आज के आपका जो फर्स्ट अध्याय है भूगोल का, ये पूरा हो चुका है। आप इस इन सबको नोटबुक में अच्छे से उतार ले और इनको अच्छे से रीड कर ले। Thank you.